असलाम अलेकुम दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं अच्छी हूँ देखिए अभी आज मैं बना रहें चिकन चिकन की बिर्यानी बना रहें कच्छी अखनी की जो भोट मज़े की रहती हैदराबादी स्टायल मैं मैं प्याज ली देखिए दो किलो प्याज को कट करके रख ली इसको वेनिकर से धोली चिकन को और पहले पानी निथार दी चिकन का छन्नी में निकाल के फिर इसमें मैं दाली अध्रकलस न, हल्दी और मिर्ची नमक दाली डाल के इसको, अच्छे से मिक्स करके, हम लोग बाजू रख दिंगे इसको, यह देखिए, अभी मैं हल्दी मिर्शी डाल रहे हूं, मैं चिकन ली छे किलो, क्योंकि मेरी ननन्द, दो नन्दे, उनके बच्चे सब आ रहें थे, तो मैं इसे लिए चिकन बना रहें थे, आज कि ब्रियानी, और यह देखिए, इसमें मैं दाली शाजीरा, दालचीनी, तेजपता, यह सब चिज़ं को हम दालके, और इसमें दालरी में कस्तूरी मेथी, कस्तूरी मेथी डालने से भी अच्छा सा टेस्ट आता, यह भी दालिए, और अब वो लोग आने का, आगे वो बनाना स्टार्ट करी, मेरी नंदे, और नंदे, उनके बच्चे सब लोग आए वे है, रात के खाना, हम लोग खानी की तयारी कर रहे हैं, मैं अभी दाली देखिए, लॉंग इलाई जी, और देखिए, अभी इसमें मैं दाल रहे हैं, गरम मसाले का पॉडर और बिर्यानी म मसाला भी है इसमें, यह दोनों दाली देखिए, यह 6 किलो चिकन में मैं ली, दही दो किलो ली, क्योंकि मसाला ज्यादा रहने से, चिकन की बिर्यानी, कोई भी बिर्यानी हो, उसमें मसाला अच्छा रहना, और मसाला कैसे अच्छा रहता, प्यास ज्यादा दालना और दही अच्छा डालना, दही और प्यास की वज़े से मसाला होता, उसमें टेस्ट अच्छा आता अदर मैं प्यास दलने को स्टार्ट कर दी, यह देखिए मैं मिक्स करके रख रही हूं प्यास भी हमारी चुले पे दलना स्टार्ट हो गई यह देखिए मसाला आच्छा रहना देखिये मसाले में । रीजों सिम्यलियों करो और बहुत मज़े की बिर्यानी होती अगर मसाला रहा तो इसमें में डाल रही लेए निया दही दो किलो दही न मुद्त द्ड़ डेख हंगाई लेकिन देड़ किलो दाली दालींगे तो मज़ा अच्छा आएंगा हरी मेर्ची भी दालिए में को हरी मेर्ची दालना अच्छा लगता बहुत उसको मैं पीस के रख ली यह हमारी प्यास रेडी होरी देखिए अच्छे से इसको तल लिए मैं कड़ाई छोटी है तो मैं बगोने में ज्यादा तेल डालक इसको तल ले रही हूं एक एक किलो करके तल रही है इसमें यह देखिए हरी मेर्ची पीसली में अब इसमें हरी मेर्ची प्यास वह जो तली भी प्यास थी हमारी वो भी दाल दी और गरम तेल डालिए देखिए अखनी में तो मज़ा अच्छा आता गरम तेल जो प्यास का त दाल की नमक डाली शा जीरा दालचीनी मैं मोटा नमक डालती हूं एक किलो को एक मुट्टी दालति हूं है कि दीखिये हमारे चाह्मल भी रेडी हो रहे हैं भी कियो यह अगनी भी बनाके पहले बनाके में रख ली आ पंद्रा मि्निटबी लिफान रखे तो अच्छा है लगा के मसाला सोब 15 मिनिट भी रख दिये तो मुश्किल नहीं है जब तक फिर हमारे चावल रेडी हो गए यह देखिए मेरी बिर्यानी पर मैं जो चिकन है उसको नीचे दालना उसके ओपर चावल दालके चिकन के ओपर चावल दालके प्यास तली वी यह देखिए मैं सब भ हाफेज बड़ी तेस्टी बनी